नमस्का दोस्तों सौगत आपका रिक्रूमेंट जावी यूटुब चैनल पे तो दोस्तों पंजाब पुब्लिक सर्विस कमिशन की तरफ सी यहाँ पे बहुत सारी जॉब निकल के आ चुकी है इंजिनेर्स के लिए तो दोस्तों कौनकों सी पोस्ट है कितनी सारी पोस्ट है को सलेलरेhow 4 higher और इसके लिए क्या रहेका लाजय क्या पीजह करें जरूब दोस्तों चलुकर के बढ़े में 혼자 और दोस्तों करने फोड़े पोस्त लें यहाँ पर निकल क्या चुकर जुनियर इंजिनियर की सिविल के लिए यहाँ पर पोस्त और वह है रूरल डिवलप्मेंट और पंसायत की तरफ से दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो ऑन-लाइन जो एप्लिकेशन फॉर्म है यहाँ पर आपको देखने को मिल लगए पोस्त है तो जन्रा है पोस्त और उसमें से 11 जो है उपन के लिए है कि इसके भंज माहिला यहिए फ्रीडम फाइटर्स के लिए यहां पर 20 वह पोस्ट उसमें से पात सक्वाइला के लिए आर बाद में प्सूल तो पोस्ट मेहा दूलस मेहला लिए किना टो-टोल्डा से नियुक्त से ऑसे जो पॉस्ट उसमें चार स्वाहला कि लिए है और से एसल्डी झ्यार Tim के लिए पाच पोस्ट है उसमें से एक पोस्ट महिला के लिए है और दोस्तों आगे चलके बात करेंगे तो बालमी की मजबी की सीख एक सर्विसमेन के लिए पाच पोस्ट है उसमें से एक महिला के लिए भी है और बालमी की मजबी की सिख पोस्ट परसन पंजाब के लिए दो पोस्ट है उसके बाद में बैकवर्ड क्लासेस पंजाब के लिए बीसी के लिए दस पोस्ट है उसमें से चार पोस्ट महिला के लिए रिजर्ड की गई है औ और 125 पोर्ट जो है जो है जो है जन्स को मिलेंगी बैस्ट घीए ऐ constant दिया ढग़ेए तो आप देख सकते दोस्तों you यहाई पर पे iader करें裝 किसा करते तो आप देख सकते हैं कि maintenufik तो अच्छी स塔 श rappers करना चीए तो आगे चलके बात करेंगे यहाई पर तो देखेंगे की इस से एसे क्वालिफिकेशन कि आपका डीपलोमा सीवेल में किया होना चाहिए और उसके बाद में 15 बी ऑफ, मैस्टिक औरे सिक वेलन स्टनडर्ड, मतलब वर आपका। पजयाब इसको भी सब listening सब्कुनित चाहि और सब्सक्राइब करें तो आप यहाँ पर देख सकते है और जो डेट है वो फर्स जैनेवरी 2021 को गिनी जाएगी मतलब एक जैनेवरी 2021 को आपकी 37 साल के उपर नहीं होने चीए यह जन्रक लिए उसके बाद में अगर रिलेक्शेशन की बात करें तो आप यहां पर देख सकते हैं आपको मतलब यहां पर आपको 42 तक आप अप्लाइक कर सकते हो और 35 साल तक आप यहां पर अप्लाइक कर सकते हो तो इस तरह से आपको प्लाइक को मिलता है डोस्तों च्रीक्शेशन होगा उसके ऊपर यह आपका सेलेट्शन होगा और तोटल एक्जाम आपका 300 मार्स के ऊपर होगा आप देख सकते हैं और तीन सो मास के लिए डिवाइड किस तरह सोगत आप देखेंगे यहाँ पर देखी क्वेसेंस प्रॉम्ड सब्जेक्ट तो सिलेबस के उपर आपको यहाँ पर सो क्वेसेंस आएंगे और टूफिप्टी मास है और जो ऑदर मतलब जैसे की मेंटल अबिल तो यहाँ पर इंपर्टन डेट की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लाजट मिलती है फॉर्म भरने के लिए बीस अपरील धोहजार इकीस रात को ग्यारा बचकर 69 मिनट मतलब रात के बारा बय तक आप यहाँ पर अपला कर सकते और आपको फीज भरने के लिए यहां पर फीज भढ़नी ज़रूरी है और फॉर्म सब्मिट करने लिए आपको बाइस सब्सक्राइब करना होगा दोस्तों चलो बात करते फीज की कितनी सारी फीज आपको लगने वाली है तो आप यहां पर देख सकते फीज का चार्ट ओपन हो चुका है अगर आप यह स्टी सब्सक्राइब करने वाली है और अगर आप यहां पर 500 रुपए अप्लिकेशन चार्ज लगने वाला है और फीज के तौर पर कुछ नहीं है तो कुल मिला कि आपको यहां पर सिर्फ 500 रुपए फीज भरनी है और अगर आप अल और काटेगरिस से हो जैसे कि से तो आपको यहां पर 500 रुपए अप्लिकेशन चार्ज लगने वाला है साथ ही साथ आपको फीज के तौर पर 2500 रुपए लगने वाले मतलब कुल मिला कि तीन हजार रुपए फीज आपको यहां पर लगने वाली है और अगर आप पीड़ोडी हो मतलब परसनल वित 30 अपरिल तो 27 अपरिल के पहले आपको यतनी सारी फीज करने ज़रूरी है तो दूस्तों इस तरह से आपको यहां पर फॉर्म फिलप करना है बाकी चीज़ आपको यहां पर बहुत सारी दी गई है आप यहां पैकिज चेक कर सकते इसकी लिंक में निचे डिस्रिप्षिशन प्सक्राइब क्लास इसके भार है भी यहां पर डिया गया आप चेक्कते हैं इसके बारे में होदे दिया थिया इनियों करते हैं सारी यहां पे देखने को क्या है यह इसको तो यहाँ पर दिया गया है मतलब 38 pages का आप देख सकते हैं यहाँ पर नोटिफिकेशन है दोस्तों आपको यहाँ पर syllabus भी देखने को मिलता है आप यहाँ पर चेक कर लिए देखिए इंजिनिरिंग ट्रॉइंग के लिए यहाँ पर क्या क्या लगने वाला है अप्लाइड मैक करने के बाद ही form fill up कर लिए क्योंकि वहाँ पर आपको सारी चीजे देखने को मिलेगी तो आइप दोस्तों मैंने आपको सारी चीजे बता ही है वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए दोस्तों साथ में शेयर कीजिए और अगर आप सच मुझ गवर्मेंट जो आपना झाल